नमस्कार दोस्तों, उत्तम काम है। यहाँ पर एक अच्छी सी लाइन बन रही है, तो ऐसे लोग सेवा समझदार होते हैं और जो अपॉर्चुनिटी या जीवन में आती है उसको बहुत अच्छी तरह से ये लोग ग्रैब कर पाते हैं। दूसरी खासियत, यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस ज़्यादा मिला हुआ है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है पर फिर भी ज़्यादा स्पेस है, तो आम लोगों से ज़्यादा ये लोग संपन्न होते हैं। पाम देखे तो पूरा रेक्टेंगल पाम है। ऐसे लोग ज़्यादातर बैठे-बैठे या बोलकर कार्य अपने जीवन में करते हैं। अंगूठा फर्स्ट फैलेंज काफ़ी नुकीला है, तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जिद रखते और सेकंड फैलेंज अच्छा खासा बड़ा है। ऐसे लोगों के जीवन में देखा गया है ये लोग लॉजिक के साथ बात करने में अच्छा खासा समय इनका व्यर्थ होता है, यानी बहुत ज़्यादा समझाने में चले जाते ये लोग। पर मांसल है, अंगूठा स्ट्रांग है, तो इनसे बेटा बनकर ले सकते, बाप बनकर कुछ भी नहीं ले सकते। तो ये स्ट्रांग व्यक्तित्व होगा, बहुत कमज़ोर व्यक्तित्व नहीं होगा। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना होती है। सूर्य की उंगली बड़ी है तो व्यक्ति हिम्मती स्वभाव का भी होता है और इनके उंगलियों के फैलेंज सपाट है तो बिजनेस माइंड भरपूर होता है। और इनकी जो उंगलियों के टेरवे है, इनकी राजनीतिक सोच बनी रहती। मैं ये नहीं कहता कि ये राजनीति में पार्ट लेते, पर राजनीति की बातें करना इनको बहुत पसंद आता है। इस तरह के जो उंगलियों के फैलेंज होते, फर्स्ट फैलेंज, बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट होता है इनको राजनीति का। बुध की उंगली छोटी रह रही है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। ये इनका माइनस पॉइंट रहेगा जीवन में। बुध पर्वत अच्छा है और उस पर खड़ी लाइन है और सारी बड़ी लाइन है, तो ये एक प्लस पॉइंट है। व्यक्ति दिखने में सुंदर होता है और यहाँ पर थोड़ा सा उभार ज़्यादा है तो नाम के प्रति चाहना ज़्यादा होती है, मेरा नाम होना चाहिए। और व्यापार वाणिज्य में एक्सपर्ट होता है और पैसा कमाने में एक्सपर्ट होता है, बोलने के कार्य में काफ़ी एक्सपर्ट होता है। और बेसिक विज्ञान का नॉलेज भी बुध पर्वत आपका अच्छा है तो बेसिक टेक्नोलॉजी का भी ज्ञान व्यक्ति रखता है। इनके हाथ में एक अच्छा सा शुक्र वलय बना हुआ है। ये शुक्र वलय जैसे ही व्यक्ति जन्म लेता है, परिवार संपन्न बनता है और ये जीवन भर साथ देता है। जहां आम इंसान एक हज़ार कमाता, वहां ये लोग लाखों और अच्छा हाथ हो तो करोड़ों रुपया कमाते।
यहाँ पर स्क्वायर साइन भी बनी हुई है, तो ऐसे लोगों का फैला हुआ कामकाज और बड़ा स्क्वायर हो तो इंटरनेशनल लेवल का भी फैला हुआ कामकाज व्यक्ति करता है अपने जीवन में। और ट्रायंगल भी बना हुआ है और स्क्वायर बहुत सारे, ट्रायंगल से ज़्यादा स्क्वायर है, तो ये बहुत बड़ा मल्टी सिटी का काम अपने जीवन में ये करेंगे। और बहुत स्ट्रॉन्ग सनलाइन नहीं है तो बेसिक सफलता ऐसे लोगों को बहुत ईजीली प्राप्त होती है। यहाँ पर विद्या रेखा बनी हुई है। इस तरह की रेखा वाला व्यक्ति हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल रहता है जीवन में। बेसिक ज्ञान भरपूर होता है और बेसिक ज्ञान के कारण व्यक्ति ज़्यादा अर्न करता है। प्लस लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे पूछ कर काम करने वालों की संख्या काफ़ी बढ़ती जाएगी। इनके शनि पर्वत को देखें तो एकदम फ्लैट है। ऐसे लोगों को आलस्य क्या होता है पता ही नहीं होता, ये इतने एक्टिव होते हैं। और यहाँ पे अंगूठे का भी कोन बना हुआ है, बहुत फास्ट काम करने वाले लोग होते हैं ये लोग। और कंटिन्यू फेट लाइन बनी हुई है और सूर्य पर्वत की ओर भी फेट लाइनें जा रही है, तो विदेश से धन प्राप्ति के भी योग इनके जीवन में दिख रहे। एक साइन यहाँ पर है स्क्वायर से, ये फैला हुआ कामकाज शो करती है। दूसरी यहाँ पर जीवन रेखा से भी रेखाएं जा रही है। ये मैं ट्रायंगल का भी बताऊंगा जब चंद्र पर्वत पर आऊँगा। तो विदेश से धन प्राप्ति के योग इनके जीवन में दिख रहे हैं। और क्लोजअप में मैं बहुत अच्छी तरह से समझाऊंगा, इनका काफ़ी अच्छा क्लोजअप है। तो कंटिन्यू अर्निंग इनके जीवन में होती रहेगी। जो बाधाओं का समय है वो भी मैं जीवन रेखा पर आऊँगा तब बताऊंगा। गुरु पर्वत पर देखें तो अच्छा खासा गुरु पर्वत है। पारिवारिक और सांसारिक सुख व्यक्ति को जीवन में अच्छा देता है गुरु पर्वत। और यहाँ पर स्क्वायर साइन भी बनी हुई है। ऐसे लोग बत्तीस साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी खरीदते और छत्तीस साल पर अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचते हैं। प्लस बड़ा स्क्वायर हो तो बड़े घर में रहने का सौभाग्य भी प्राप्त होता और बोलने के कार्य में व्यक्ति महारत हासिल करता है। और हॉरिजॉन्टल रेखाएं चल रही है, ये मल्टीपल इनकम की ओर इशारा करती है। अंदरूनी मंगल देखे तो बहुत ज़्यादा उभार भी नहीं है और बहुत ज़्यादा दबा हुआ भी नहीं है, तो शरीर की एनर्जी मध्यम टाइप से ज़्यादा रहेगी। और सेम बाहरी मंगल भी अच्छा है। इस तरह का बाहरी मंगल व्यक्ति को जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है।
चंद्र पर्वत ट्रिमेंडस अच्छा है। और यहाँ पर ये जो ट्रायंगल बनता है चंद्र पर्वत पर, तो ये या तो विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा करता है, या तो कवि होता है व्यक्ति, कविता लिखता है और उनकी छपती है किताबें, या व्यक्ति विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा, जब भी विदेश यात्रा करके आएंगे तब धन अर्जित करके आएंगे, उस तरफ इशारा जाता है। और चंद्र पर्वत काफ़ी अच्छा है, तो व्यक्ति को निर्णय शक्ति वो काफ़ी अच्छी होती है, नई नई चीज़ें करने का शौक व्यक्ति को रहता है और विदेश से संबंध लाता ही है ये चंद्र पर्वत। और इनकी जीवन रेखा भी चंद्र पर्वत की ओर जा रही है, ये अगर थोड़ी सी कोशिश करें तो विदेश में भी सेटल हो सकते हैं। और यहाँ पर देखें तो एक लाइन ये जो निकल रही है थोड़ी सी आगे बढ़े तो इनका विदेश सेटलमेंट पक्का है, और थोड़ी सी एनर्जी लगा दे विदेश सेटलमेंट की ओर तो ये हंड्रेड परसेंट विदेश में सेटल हो सकते हैं। और मनी ट्रायंगल भी इनके जीवन में बना हुआ है। इस तरह का मनी ट्रायंगल व्यक्ति को कंटिन्यू आय के अच्छे साधन उत्पन्न करके देता है, प्लस साथ में शुक्र वलय का भी साथ मिला हुआ है, तो धन की मात्रा तो ये अच्छी खासी कमाएंगे अपने जीवन में। शुक्र पर्वत पर देखें तो एक लाइन चल रही है, ये व्यक्ति को लग्जरियस लाइफ देती है, और एक दो लाइनें और है, तो शुक्र पर्वत भी अच्छा है और साथ में गुरु पर्वत भी अच्छा है। दोनों मिलकर धन के मामले में काफ़ी अच्छा सहयोग व्यक्ति को मिलता है, काफ़ी अच्छा। हर तरह का सुख व्यक्ति जीवन में प्राप्त करता है, हर तरह का। अब इनकी हृदय रेखा गुरु पर्वत से टच होकर निकल रही है, तो भरोसे लायक इंसान होता है। किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से देकर आएगा। और यहाँ पर फ्लड लाइन भी बनी है, तो दुखी भी होगा तो थोड़ी देर दुखी होता है। अब ये जो इस जिस तरह की हार्ट लाइन है, ये थोड़ी गुरु के अंदर जा रही है, तो भरोसे लायक इंसान बनाती है, पर इनकी एक्सपेक्टेशन लेवल भी ज़्यादा रहती है। पर इतनी भी गुरु के अंदर नहीं जा रही कि बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन होगी, पर फिर भी हाथ के नीचे के लोगों से ज़्यादा काम ले पाते हैं और ज़्यादा सक्सेसफुल रहते हैं। पर पर्सनल लेवल पर ये लाइन मायूसी देती है और घर में भी मायूसी देती है, क्योंकि एक्सपेक्टेशन घर वाले पेड़ नहीं होते, वो इनकी एक्सपेक्टेशन से उनको परेशानी होती है। पर कमर्शियल लेवल पर ये हार्ट लाइन हंड्रेड परसेंट सक्सेस दिलाती है। और इस हाथ की सबसे बड़ी यूएसपी अगर है तो ये है माइंड लाइन। कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर सीधी इतनी बड़ी माइंड लाइन है और दोनों के बीच में गैप है, तो व्यक्ति जिद्दी होता है और किसी के कंट्रोल में नहीं रहता। अपने मन की सुने गए सबकी, पर करेंगे अपने मन की।
और गुरु से जब शुरू होती है तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता। और इतनी बड़ी अगर लाइन है, माइंड लाइन, तो बहुत ज़्यादा बुद्धि प्रतिभा व्यक्ति रखता है और अपने बुद्धि के बल पर अच्छा खासा ग्रोथ लेता है अपने जीवन का। और दूसरी खासियत होती है, ये अपना दो मिनट पाँच मिनट का भी समय फालतू नहीं गंवाएंगे, कोई ना कोई ज्ञान लेने की कोशिश करते जीवन में। काफ़ी बड़ी है और थोड़ी सी चंद्र पर्वत की ओर भी बैंड हो रही है, तो व्यक्ति में जो इमेजिनेशन पावर होता है वो भी इंक्रीज होता है। अब चलते इनकी जीवन रेखा और फेट लाइन पर, उसके लिए हमारे पास क्लोजअप है, उसका सहारा लेते। ये इनका क्लोजअप, यहाँ पर देखें तो उम्र लगभग 26 के आसपास एक ऑफशूट जा रहा है, यहाँ पर इनको अच्छी सफलता मिली होगी। और एक उम्र 32 के आसपास ऑफशूट जा रहा है, इस पीरियड में भी इनको अच्छी खासी सफलता मिली होगी। और एक राहु रेखा 32 के आसपास काट रही है, इस पीरियड में खुशी और गम दोनों साथ में मिले होंगे। एक 34 के आसपास राहु रेखा टच कर रही है, इस पीरियड में भी कोई ना कोई तकलीफ आई होगी। एक 35 के आसपास थोड़ी सी तकलीफ आई होगी और एक 38 के आसपास बहुत बड़ी तकलीफ इनको जीवन में झेलनी पड़ी होगी, क्योंकि बहुत बड़ी राहु रेखा ने काटा है। एक 43 के आसपास एक हल्की सी राहु रेखा काट रही है, हल्की सी, तो मामूली सा प्रॉब्लम जीवन में आएगा, हल्का सा, बहुत बड़ी स्ट्रांग नहीं है, एक हल्की सी, ये क्लोजअप के कारण थोड़ी सी स्ट्रांग लग रही है पर इतनी स्ट्रांग नहीं है। तो 43 में भी कोई ना कोई नुकसान जा सकता है। और एक राहु रेखा 53 के आसपास कट कर रही है और एक राहु रेखा 60 के आसपास कट कर रही है। इतनी राहु रेखा इनको जीवन में डिस्टर्ब करेगी। और ये सारी 53 की तो बहुत छोटी है और ये 60 वाली थोड़ी सी बड़ी है, 60 में कोई थोड़ा सा ज़्यादा प्रॉब्लम आएगा। और उसके बाद 68 के आसपास इनको और एक राहु रेखा काट रही है। और इसी पीरियड में 53 के आसपास एक ऑफशूट भी जा रहा है और उसके बारह बनने वाला एक ट्रायंगल भी बन रहा है, तो ग्रोथ भी जीवन में अच्छा खासा होगा। और यहाँ पर भी एक ऑफशूट जा रहा है, तो ये भी इनको ग्रोथ अच्छा खासा जीवन में मिलने वाला है। अब इनकी फेट लाइन को देखते हैं। फेट लाइन पर भी देखें तो यहाँ से शुरू हुई चंद्र पर्वत से, तो लोगों का सहयोग व्यक्ति को अच्छा मिलता है। और एक कट उम्र लगभग 18-20 साल के आसपास लगा, एक 20 साल के आसपास है, एक उम्र के 28 साल के आसपास कट लगा इनको जीवन में, कोई ना कोई खर्च आया होगा। और एक कट इकतीस बत्तीस के आसपास है, एक कट इनको उम्र चौंतीस पैंतीस के आसपास है और एक बड़ा कट उम्र चालीस के आसपास है या अड़तीस या उनचालीस के आसपास ये कट है। ये पीरियड में भी इनको काफ़ी तकलीफों का सामना करना पड़ा होगा। और एक कट उम्र तिरपन के आसपास इनके जीवन में ये पीरियड में भी इनको अच्छा खासा आर्थिक नुकसान जा सकता है। और ये रेखा यहाँ से निकल रही है, ये सूर्य पर्वत की ओर देख रही है और वर्तमान समय में कोई ना कोई विदेश से कमाने का साधन भी इनके जीवन में क्रिएट हो सकता है, क्योंकि एक रेखा फेट लाइन इनकी 42 एज है, अभी कोई ना कोई फेट लाइन इनकी शुरुआत हो रही है और ये भी ग्रोथ देगी इनको। एक इनका कार्य लगभग 46 के आसपास और शुरुआत होगी 45 के आसपास और एक कार्य की वो भी ग्रोथ देगा। एक ये रेंटेड इनकम की और भी इशारा जा रहा है, लगभग पचास बावन के आसपास कोई रेंटेड इनकम भी तैयार होगी और कंटिन्यू फेट लाइनें बनी हुई है, तो अच्छा खासा हाथ है। जो जो रुकावटों का समय है वो मैंने बताया, उस पीरियड में कोई ना कोई रुकावटें व्यक्ति के जीवन में आएगी, बाकी ऐसा कोई तकलीफ वाला हाथ नहीं है। अच्छा खासा ग्रोथ जीवन में मिलेगा और इनकी बुध रेखा पर स्टार भी बना हुआ है। इस पीरियड में कोई ना कोई लगभग वर्तमान समय में इनको कोई ना कोई यश भी प्राप्त हुआ होगा और कोई अच्छी बिजनेस की अपॉर्चुनिटी इनके जीवन को दस्तक दे रही है। ये वर्तमान समय में भी स्टार बना हुआ है, तो कोई ना कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी इनके जीवन में दस्तक दे रही है, क्योंकि ये बुध रेखा पर स्टार है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।